बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। I am Professor Moinul Hasan. Today I will discuss MDCAT test number 6 with you people. MDCAT test number 6 में भी MDCAT test number 5 वाला ही सिलेबस है और वोकेबलरी को आप लोगों के लिए मैक्सिमम जहन नशीन करवाने के लिए UHS syllabus vocabulary words 1 to 40 को इस मज़ीद एक और टेस्ट में हम लोग आप लोगों के साथ डिस्कस कर रहे हैं। दो टेस्ट इसी एक सिलेबस के ऊपर वोकेबलरी को जहन नशीन कराने के लिए आप लोगों के लिए हमने तैयार किए हैं। तो ये vocabulary UHS vocabulary 1 to 40 का दूसरा टेस्ट है। इसमें होमोफोन्स भी ए टू डी उसी तरह से जिस तरह से टेस्ट 5 में थे उसी को सिलेबस को क्वेश्चन बनाया गया है और क्वेश्चंस डिफरेंट हैं। तो आइए इस टेस्ट को डिस्कस करते हैं। जी स्टूडेंट्स, तो वोकेबलरी को यूएचएस वोकेबलरी की पहली स्लॉट को 1 टू 40 को जहन नशीन करवाने के लिए आप लोगों को हम फर्दर उसी सिलेबस में से वेराइड किस्म के क्वेश्चंस इस टेस्ट में पुट करके आप लोगों के सामने पेश किए हैं। देखिए question number 116, dash the car plant is having to close its door because of the poor economy. अब देखिए शुरू में ही एक वर्ड मिसिंग है। अगर सेंटेंस के बिल्कुल बिगिनिंग में ही कोई वर्ड मिसिंग हो, क्योंकि ये सेंटेंस कंप्लीशन का क्वेश्चन है और वोकेबलरी बेस्ड क्वेश्चन है, लेकिन फिर भी ग्रामर भी हमारी कुछ ना कुछ हेल्प ज़रूर करती है। तो यहाँ पे हमें ये पता चल रहा है कि अगर बिल्कुल बिगिनिंग में वर्ड सेंटेंस का पहला ही वर्ड मिसिंग है तो या तो वो कोई सब्जेक्ट होगा, सब्जेक्ट वर्ब अग्रीमेंट के तहत सब्जेक्ट होगा और वो मिसिंग होगा, या फिर कोई वो कोई बोलने वाला वर्ड है, कोई इंटरजेक्शन है तो जो कि शुरू में ही आना चाहिए और वो मिसिंग है। तो यहाँ पे अलास है जो कि मिसिंग है, अनफॉर्चुनेटली सैडली इसका मतलब होता है और इसको ज़ाहिर है शुरू में बोला जा सकता है। तो alas the car plant is having to close its door because of the poor economy, एक इंडस्ट्री को बंद होना पड़ रहा है, तो ये अलास वाली सिचुएशन है। अलास इज एन एक्सप्रेशन जो कि सॉरोफुल इमोशंस को शो करने के लिए आता है। कैलेंडस्टाइनली बीटा ऑप्शन है और जो गलत है, कैलेंडस्टाइनली का मतलब होता है सीक्रेटली, जिसका यहाँ ताल्लुक नहीं है, क्योंकि पूरे सेंटेंस में कोई भी कीवर्ड ऐसा नहीं है जो हमें ये बताए कि ये काम सीक्रेटली किया गया है। इसेंशियली बुनियादी तौर पे होता है, पूरे सेंटेंस में ऐसा भी कोई कीवर्ड नहीं है जो हमें ये बताए कि ये बुनियादी तौर पे है या सब्सिडरी तौर पे है, तो ऐसी कोई बात नहीं है।
और कॉजली एक चीज़ को ध्यान में रखना है, क्योंकि हम होमोफोन्स को तो वैसे भी डिस्कस कर रहे हैं इस सीरीज़ में, तो एक चीज़ ध्यान में रखिए कि कुछ वर्ड्स होते कुछ हैं लेकिन वो कुछ दूसरे वर्ड्स के साथ बहुत ज़्यादा सिमिलर होते हैं, तो आपको वो डॉज दे सकते हैं। जैसे कि यहाँ वर्ड डेल्टा ऑप्शन में अगरचे हमारा आंसर नहीं है, लेकिन ये डिस्कस करना मुनासिब रहेगा कि कॉजली वर्ड है C A U S A double L Y, causally, लेकिन इसको शायद 50% प्लस लोग इसको कैजुअली शायद अपने फ्लो में जल्दी में पढ़ जाएंगे। तो ये बाय द वे इन चीज़ों से आपने मोहतात रहना है कि कौन सा वर्ड क्या मतलब रखता है और क्या ये किसी दूसरे वर्ड के साथ आप इसको मिक्स तो नहीं कर रहे। अब नेक्स्ट देखिए 117, because of his dash nature the eager student learned lots of interesting information at the library. अब देखिए because of his dash nature, एक चीज ध्यान में रखिएगा कि adjectives in sentence completion, adjectives are the most frequent keywords. Adjectives are adjectives are the most frequent keywords. सबसे ज्यादा जो कीवर्ड्स यूज होते हैं वो एडजेक्टिव्स हैं, क्योंकि एडजेक्टिव्स एक्सप्लेन करते हैं, डिफाइन करते हैं किसी वर्ड को, तो उसी से हमें पता चल जाता है कि ऑप्शन कौन सा होना चाहिए। जैसे यहाँ पे देखिए because of his dash nature, जैसी नेचर यहाँ ऑप्शन में होनी चाहिए, कॉमा के बाद द ईगर स्टूडेंट, उसी तरह का स्टूडेंट है और स्टूडेंट ईगर है, तो ये डिटो हमें इसी का सिनोनिम चाहिए जो नीचे हम ऑप्शन में ढूंढ लेंगे तो हमें आंसर मिल जाएगा। तो ये जो ईगर स्टूडेंट है, ये ईगर का वर्ड इतना बड़ा कीवर्ड है हमारे लिए कि हमें किसी और चीज़ को देखने की ज़रूरत नहीं है। तो बीटा क्यूरियस है, सेंटेंस बहरहाल पूरा पढ़ लेते हैं। The eager student learned lots of interesting information at the library. अब आपने गौर किया कि बीटा आंसर है। डूबियस शक शुबे वाला होता है जो रेलेवेंट नहीं है। पर्नीशियस मेलिशियस विकेट बहुत ज़्यादा खौफनाक और नुकसान पहुंचाने वाला हार्मफुल होता है, ये भी आंसर नहीं है। डिम्योर, अब डिम्योर को भी डिमर से आपने डिफ्रेंशिएट करके देखना है। डिम्योर का मतलब है मॉडेस्ट और सीडेट और बहुत ज़्यादा शर्मीला, ये डिम्योर है। 118 को देखिए, without the proper dash you can not gain access to the government facility. Without the proper credentials, ये डेल्टा आंसर है कि एक बंदे की पूरी बायोडाटा, पूरी इंफॉर्मेशन, पूरा उसके पेपर वर्क सारा कुछ पूरा होना चाहिए, तो without the proper credentials, identification papers.
अल्फा क्यों नहीं है? कॉम्प्रिहेंशन, कॉम्प्रिहेंशन का मतलब समझ होता है, यहाँ पर रेलेवेंट नहीं है इस सिचुएशन में। डिकैपिटेशन, अस्तगफिरुल्लाह, इसका मतलब है कि गला काट देना, तो डिकैपिटेशन के बगैर, without proper decapitation you can't gain access to the government facility, बिल्कुल एक अजीब सी बात हो गई। लेकिन आप ये देखिए कि वर्ड का मीनिंग आता हो तो एक क्वेश्चन में, एक एमसीक्यू में आप लोगों के लिए कुछ थोड़ा सा एंटरटेनमेंट का सामान भी हो सकता है। तो देखिए विदाउट डिकैपिटेशन का कोई ताल्लुक यहाँ नहीं है। Decapitation means killing somebody by cutting head. Next है कॉन्ट्रीब्यूटरी, तो रिलेटेड इन्फ्लुएंशियल, कोई चीज़ जो कि कंट्रीब्यूट कर रही हो, विदाउट प्रॉपर कॉन्ट्रीब्यूटरी रेलेवेंस नहीं बन रही कि किस चीज़ में कंट्रीब्यूट कर रही हो, और क्रेडेंशियल हमारा आंसर है डेल्टा। नेक्स्ट देखिए, ये हमने सेंटेंस कंप्लीशन डिस्कस कर लिए और उसके बाद नेक्स्ट सेंटेंस कंप्लीशन जो है वो होमोफोन्स बेस्ड है। Flowers were arranged in a dash bouquet. अब किसी ऐसी सिचुएशन से रिलेटेड ही फ्लावर्स अरेंज हुए होंगे जो खुशी का कोई मौका होगा, तो ब्राइडल बुके। अब ब्राइडल के अलावा ब्रोच और ब्रूच दोनों ही मीनिंग्स में हमारा आंसर नहीं होगा, क्योंकि ब्रोच का एक मतलब प्रपोज या प्रेजेंट है या थिंक है, और ब्रूच का एक मतलब बैज, पिन, ये जैसे मैंने पीजीसी का ये ब्रूच लगाया हुआ है जी, तो ब्रूच, बैज और पिन, तो ये भी हमारा आंसर नहीं है, क्योंकि flowers were arranged in a brooch, तो ब्रूच का ताल्लुक फ्लावर्स से नहीं है और बुके का भी ताल्लुक ब्रूच से नहीं है। ब्राइडल बुके का ताल्लुक बहुत ज़्यादा है और यही आंसर है, और फ्लावर्स से भी उसका रिलेशन बन रहा है। और ब्राइडल, अब होमोफोन्स के पॉइंट ऑफ व्यू से B R I D A L bridal का मतलब रूसी दुल्हन से रिलेटेड और शादी से रिलेटेड है, लेकिन ये जो B R I D L E है इसका ताल्लुक है घोड़े की लगाम से, और ये वो रेलेवेंस नहीं रखता। नेक्स्ट है जी 120, to prove his point to the jury the lawyer will cite the decision from a similar case. The lawyer will cite the decision from a similar case. Lawyer हवाला देगा तो सी आई टी ई आंसर होगा। एस आई टी ई जगह को कहते हैं और S I G H T vision को कहते हैं, साइट को कहते हैं, और सीद भी बिल्कुल इरेलीवेंट है जिसका मतलब है चर्न या बॉयल, किसी चीज़ का उबलना, तो ये भी आंसर नहीं है। नेक्स्ट है जी, the man often showed his dash nature, dual nature, D U A L के साथ, और डुएल जो डी यू ई एल के साथ है उसका मतलब है एक तलवारों की लड़ाई जिसमें कि दो लोग लड़ते हैं टिल डेथ ऑफ वन।
तो वो एक लड़ाई है, डुएल, वो भी आंसर नहीं है। बॉल्ड एंड बॉल्ड, ये भी दो पेयर्स ऑफ वर्ड्स यहाँ पे दे दिए गए हैं होमोफोन्स के तौर पे, लेकिन ये दोनों इस सेंटेंस से रिलेटेड नहीं है। नेक्स्ट डियर स्टूडेंट्स, हमारे पास सिनोनिम्स के क्वेश्चंस आ गए। अप्रेज्ड, असेस्ड और इवैल्यूएटेड। अब अप्रेज को अप्राइज के साथ आपने जो है वो डिफरेंशिएट करना है। अप्रेज्ड, इवैल्यूएटेड, ये आंसर हो गया इसका। और बाकी कनाइविंग का मतलब है कोई डीवियस स्कीमिंग, चोरी छुपे कोई काम करने वाला, रिलेटेड नहीं है। डक्टाइल, किसी डक्ट वाली कोई पाइप टाइप की सिचुएशन, वो भी आंसर नहीं है। और डक्टाइल का एक मतलब यील्डिंग एंड स्क्वीशी है, यानी कि वो बंदा बुजदिल हो और छुप जाए। और उसके बाद एम्बेलिश्ड, बहुत ज़्यादा सजाया हुआ, संवारा हुआ, ये भी आंसर नहीं है। तो डियर स्टूडेंट्स 122 का आंसर हमारे पास बीटा आ गया, evaluated, appraised and evaluated. Next है जी 123, अब्रप्टली, टर्सली। अब्रप्टली बहुत फौरन, टर्सली का भी मतलब कंसाइजली, ब्रीफली, फौरन बोल दिया और मुख्तसर बोल दिया कोई चीज़। पोलाइटली का इससे रिलेशन नहीं है, पोलाइट चीज़ अब्रप्ट हो भी सकती है, नहीं भी हो सकती। और कंसिडरेबली किसी चीज़ को किसी के बारे में कंसिडर करते हुए और किसी के को कंसर्न में रखते हुए, किसी के बारे में कंसर्न होकर कोई बात की जाए तो that is considerately, thoughtfully, kindly. अब ऑस्टियरली का भी कोई रिलेशन इस पूरी सिचुएशन के साथ नहीं है। ऑस्टियरली का मतलब है प्लेनली एंड बेयरली, या ऑस्टियरली का मतलब है सेविंगली, यानी आप बहुत ज़्यादा स्पेंड नहीं कर रहे और आप ऑस्टियर ज़िंदगी गुजार रहे हैं, तो अब्रप्टली के साथ कोई ताल्लुक नहीं। 124, bashful, shy and self conscious, शर्मीला। टिमिड इसका सिनोनिम है और कैपट, ब्रोकन या रुइंड रिलेटेड नहीं है। आइसोलेटेड, बैशफुल हो भी सकता है, नहीं भी। और इंट्रेपिड, फियरलेस एंड बोल्ड, ये तो एंटोनिम है। तो हम बेसिकली क्योंकि सिनोनिम्स कर रहे हैं इसलिए ये आंसर नहीं है। लास्ट लेक्चर में भी हमने आपको बताया था, लास्ट टेस्ट की डिस्कशन में, कि आपने इस चीज़ से मोहतात रहना है कि अगर सिनोनिम्स कर रहे हैं तो सिनोनिम्स ही देखने हैं और अगर एंटोनिम्स कर रहे हैं तो एंटोनिम्स ही देखने हैं। उसके बाद वन ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन है जी, कन्फ्रंट, चैलेंज या अपोज, किसी का सामना करना। तो ये एंटेगनाइज है, जो एंटेगनी वाली सिचुएशन होती है उसमें कोई बंदा किसी के सामने खड़ा हो जाता है उसकी मुखालफत में। तो अप्रिशिएट तो इस, इसका बिल्कुल एंटोनिम है। स्लैश काट देना रिलेटेड नहीं है। कंसर्टेड, फोकस्ड, ये भी इससे रिलेटेड नहीं है। क्रूडली का सिनोनिम होगा अप्रॉक्सीमेटली, यानी रफली, अप्रॉक्सीमेटली, ये क्रूडली उस सेंस में आया है, तो यहाँ पे बीटा आंसर है। लैंग्विडली, अनएनर्जेटिकली बहुत ढीले तरीके से रिलेटेड नहीं है। सीरीनली कामली मुतमईन तरीके से रिलेटेड नहीं है। एक्यूरेटली प्रिसाइजली रिलेटेड नहीं है। क्रैम्ड किसी जगह पे ठुसा हुआ, किसी जगह पे जैम पैक्ड या स्टफ्ड तो बीटा स्टफ्ड इसका आंसर है। स्टडी हो सकता है स्टफ्ड हो हो सकता है ना हो, और मोस्टली नहीं होगा क्योंकि स्टडी तो गो कर रहा होता है, और जो क्रैम्ड होता है वो गो नहीं कर रहा होता। ब्लैंक रिलेटेड नहीं है, ब्लैंक का मतलब है आउटराइट कंप्लीट, और अनमिटिगेटेड शीयर प्योर परफेक्ट ये भी आंसर नहीं है। उसके बाद है जी क्राइटेरिया। क्राइटेरिया का सिनोनिम हमारे पास है बेंचमार्क। दोनों का मतलब है कोई पक्का उसूल, कोई सिंबल और कोई स्टैंडर्ड, कोई प्रिंसिपल। और सिमुलेशन किसी चीज़ की इमिटेशन रिलेटेड नहीं है, सिमुलेशन का मतलब क्राइटेरिया नहीं होता। एक्नॉलेजमेंट वैसे भी बाई लाइन या क्रेडिट या एक्नॉलेजमेंट का मतलब है किसी चीज़ को तस्लीम कर लेना, इसका मीनिंग क्राइटेरिया नहीं है। और ट्रिब्यूट भी क्राइटेरिया नहीं है। ट्रिब्यूट का मतलब किसी की तारीफ़ करना या किसी की सलाहियतों को या किसी की अचीवमेंट्स को मान लेना। उसके बाद जी अपोजिट्स के क्वेश्चन है एंटोनिम्स के। अटैच टू बहुत इजी है और इसका एंटोनिम है अनइन्वॉल्व्ड, अनअटैच्ड, अनइन्वॉल्व्ड, अनरिलेटेड, तो चार्ली आंसर हो गया। उसके बाद देखिए बून, ये लेक्चर में भी हमने डिस्कस किया था, बून और bane Latin and Greek roots and stems के पॉइंट ऑफ व्यू से मैंने आपको ये बात बताई थी कि बून का मतलब होता है गुड, तो बून बेनिफिट और एडवांटेज को कहते हैं और इसका एंटोनिम होगा डिसएडवांटेज। अब ये ध्यान में रखना है कि अब हम एंटोनिम्स कर रहे हैं। नेक्स्ट देखिए ब्रिमिंग, ब्रिमिंग फुल और ओवरफ्लोइंग है और एम्प्टी इसका एंटोनिम है। कोलाइड विद किसी चीज के साथ टकरा जाना और एस्ट्यूड किसी चीज को अवॉइड करना। इसमें अब देखिए जो लैम्पून्ड है ये ज़रा डिफिकल्ट वर्ड है। लैम्पून्ड का मतलब है रिडिक्यूल्ड एंड सेटराइज्ड, किसी चीज़ पे एतराज़ करना और किसी चीज़ को क्रिटिसाइज करना। कैप्टिवेटेड, डिसएंचेंटेड, कैप्टिवेटेड लुभाया हुआ है और डिसएंचेंटेड किसी चीज़ से बेजार हुआ हुआ है, तो ये दोनों एक दूसरे के एंटोनिम्स हैं, एंटोनिम ही हमें चाहिए। और इसमें बाकी ऑप्शंस भी थोड़ी डिफिकल्ट है। अनरफल्ड, रफल्ड का मतलब है परेशान और डिस्टर्ब्ड, और अनरफल्ड मुतमईन। इसका कैप्टिवेटेड से ताल्लुक नहीं है, कैप्टिवेटेड लुभाया हुआ है चाहे रफल्ड हो या ना हो। और स्पेल बाउंड, किसी स्पेल बाउंड हुआ हुआ कैप्टिवेटेड का सिनोनिम है, दोनों ही एन्चेंटेड के मीनिंग में आते हैं, तो हमें तो एंटोनिम चाहिए जो कि डिसएंचेंटेड है, तो अल्फा करेक्ट आंसर होगा। ऑब्नॉक्शियस भी रिलेटेड नहीं है, ऑब्नॉक्शियस का मतलब है लोथसम एंड हेटफुल। नेक्स्ट वर्ड है जी कैजुअली। कैजुअली नॉट फॉर्मली और फॉर्मली हमारा एंटोनिम होगा। कैजुअली का मतलब इरेगुलर तरीके से और फॉर्मली रेगुलर प्लान्ड एंड किसी फोकस्ड तरीके से। नेक्स्ट वर्ड है जी डिस्पेंसिंग प्रोविज़न और सप्लाई डिस्पेंस का मतलब होता है किसी चीज़ को पहुंचाना और प्रोवाइड करना। जैसे वाटर डिस्पेंसर को वाटर डिस्पेंसर क्यों कहते हैं? क्योंकि वो पानी आप तक पहुंचाता है। तो डिस्पेंसिंग पहुंचाना, डिस्पेंसर जो चीज़ें ले जाके दे। तो डिस्पेंसिंग एंड विद होल्डिंग इसका एंटोनिम हो गया। विद होल्ड का मतलब होता है रोक लेना, कोई चीज़ ना पहुँचने देना। तो डियर स्टूडेंट्स ये हमने MDCAT test number six आपसे डिस्कस किया, जिसका सिलेबस यूएचएस की वोकेबलरी वन टू फोर्टी था और होमोफोन्स ए टू डी था। आई होप कि ये टेस्ट डिस्कशन आप लोगों के लिए मुफीद रही होगी। Thank you very much. अल्लाह हाफ़िज़।